हेलो एबरिवन आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि किस तरीके से टेक्स फाइल को एक्सल में इंपोर्ट करके उससे डेटा कैसे एकसे एक्सेक्ट करते हैं ये कंडिशन्स जनरली देखने को मिलती है बोर्ड एक्जाम्स के रिजल्ट जो स्कूल एक साथ डाउनलोड करती है आप देखेंगे ये कंपाइल रिजल्ट है एक स्कूल का जिसमें देख सकते हैं बच्चों की डीटेल है विद कंबाइन डेटा के साथ में ये एक ही रो में है इसमें आप सेपरेट नहीं कर सकते हैं कोईशन लगी है कि ये पूरा डेटा एक ही रो में इंप्लांटेड है इसे कैसे एक्सिक्ट करेंगे लेट्स हैवन एक्सामपल हम वन एक एक सब्जेट के राइट-एंड साइड से कांटिंग स्टार करेंगे कि स्पेस बार हमारा कितना जंप कर रहा है लेट्स बांटिंग नाव यह चेक आउट इस अगोंचिंग नियर ब़केश रखंग इसके बाद आपको व्हटेशिक्स लिखना है और प्रकेश करके enter कर दीजिए आपके सामने right hand section से 26 characters remove हो करके बाहर आ गए है इसको हम फिर से एक बार remove करेंगे इस बार हम equals to के साथ अगले cell में जिस cell में हमारा address last अभी आया है उसमें हम left लगाएंगे इस बार left function use करेंगे equals to current cell address है v1 comma three letters हमें चाहिए three characters हमें चाहिए left hand side से वो आचुके हैं हमारे बाहर अभी अब इन दोनो formulas को नीचे तक manually drag कर देंगे from bottom right corner and see the changes that simple too easy formula left or right will take out your data extract from the particular single length data field now copy paste this particular cell data into another cell third cell third column and on left hand corner you should change the character type that is called number system change into the text to number system now your data will come out and you will label it with your subject name बहुत ही आसान है एक-एक subjects का आप बहार निकाल सकते हैं बिना किसी time wastage के within two or three minutes एक-एक subject बहार आपका separate हो जाएगा उसके बाद आप average निकालिए टोटल कीजिए individual subject का टॉपर निकालिए इस अल अबाउट एजी टॉपर निकालिए झाल झाल